Hello everyone, welcome to Bluebell online study. Friends, आज हम 27 September से लेकर 3 October 2023 के Himachal Pradesh weekly analysis current affair Giriraj 2023 में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए थे उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तमिल ग्रंथ कुशल का रचयिता कौन है? इसका आंसर है संत तिरुवल्लुवर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मोक एंड एशेज नामक किताब का लेखक कौन है? इसका आंसर है अमिताभ घोष। इसके अलावा अमिताभ घोष जी के बारे में और भी इंफॉर्मेशन है, उनको हम जान लेते हैं। अमिताभ घोष जी का जन्म भारत के कोलकाता में हुआ था और अमिताभ घोष जी बांग्लादेश और श्रीलंका में पले बड़े और वहीं पे उन्होंने अपनी पढ़ाई कंप्लीट की थी। इसके अलावा अमिताभ घोष जी ने स्मोक एंड एशेज के अलावा और भी कई पुस्तकें लिखी हैं जो कई बार हमें एग्जाम्स में देखने को मिलता है, जैसे द शेडो लाइंस, नेक्स्ट है द ग्लास पैलेस और उसके बाद है द हंग्री टाइड और गन आइलैंड, उसके बाद द ग्रेट डेरेंजमेंट, नेक्स्ट है द नेडमेकर्स, नेक्स्ट है जंगलनामा और उसके बाद है द लिविंग माउंटेन। ये सभी पुस्तकें अमिताभ घोष जी के द्वारा लिखी गई है। इसके अलावा अमिताभ घोष जी ने जो पुस्तकें लिखी थी उनके इस काम को 30 से अधिक भाषाओं में अनुवाद किया गया है। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि 2019 में अमिताभ घोष जी को भारत के सर्वोच्च साहित्य सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और इसके अलावा अमिताभ घोष जी ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले अंग्रेजी भाषा के लेखक बने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक मेहता समिति किससे संबंधित है? इसका आंसर है पंचायती राज। अशोक मेहता समिति मुख्य रूप से पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। इस समिति ने पंचायती राज व्यवस्था को पुनर्जीवित करने का कार्य किया था। उस समय इस समिति में कुल 13 सदस्य शामिल थे जिन्होंने पंचायती राज व्यवस्था की कार्यप्रणाली में सुधार करने का कार्य किया था। तो यहाँ से ये इम्पोर्टेंट पॉइंट हो जाता है। सबसे पहले अशोक मेहता समिति पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब दिन और रात की अवधि बराबर होती है तो सूर्य की किरणें सीधी कहाँ पड़ती है? इसका आंसर है भूमध्य रेखा पर। भूमध्य रेखा पर साल में दो बार सूर्य की सीधी किरणें पड़ती है। डेट याद रखना है, एक है 21 मार्च को और दूसरी डेट है 23 September को। तो इन दोनों डेट में सूर्य की किरणें भूमध्य रेखा पर सीधी पड़ती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंग लगने पर लोहे के भार पर क्या प्रभाव पड़ता है? इसका आंसर है बढ़ोतरी। यदि लोहे पर जंग लग जाती है तो लोहे का भार बढ़ जाता है, लोहे का वजन बढ़ जाता है, क्योंकि जब आयरन में जंग लगता है तो उसका ऑक्सीकरण बढ़ने लगता है। आयरन के साथ ऑक्सीजन के मिल जाने के कारण लोहे का वजन बढ़ जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कच्चे फलों को पकाने के लिए किस पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर है एथिलीन। फलों को पकाने के लिए एथिलीन नामक गैस का इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 16 यार्ड हिट पद किस खेल से संबंधित है? इसका आंसर है हॉकी। और इससे पहले एग्जाम्स में बहुत सारे स्पोर्ट्स से ही रिलेटेड क्वेश्चंस हमें देखने को मिलते हैं। स्पोर्ट्स से रिलेटेड कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं यहाँ पर लेकर आई हूँ जो बार-बार हमें एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं, तो इसको हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं। जैसे यहाँ से क्वेश्चन में तो ये क्लियर हो गया कि 16 यार्ड हिट पद ये किससे संबंधित है, कौन से खेल से संबंधित है? हॉकी से। और इसके अलावा भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी है। और भारत में सबसे पहले क्रिकेट स्पर्धा अठारह सौ बानवे ईस्वी में शुरू किया गया था और पहली बार पारसी और यूरोपियन के बीच में ये मैच हुआ था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि गोल्फ गेंद का वजन 1.5 ओस होता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि उन्नीस सौ बावन और तिरपन में भारत ने प्रथम बार टेस्ट श्रृंखला अपने नाम की थी, जो कि पाक के विरुद्ध खेला गया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि वॉलीबॉल को एशियाई खेलों में उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में शामिल किया गया था। तो ये सभी पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा ओलंपिक खेल 4 वर्षों के अंतराल में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है कि टाइगर वुड्स किस देश के गोल्फ खिलाड़ी है? इसका क्या है आंसर? यूएसए। इसके अलावा सडेन हेथ शब्द ये कुश्ती खेल से संबंधित है और चाइना कप ये जिम्नास्टिक खेल से संबंधित है। तो ध्यान रखना है, सडेन हेथ ये कुश्ती खेल से संबंधित है और चाइना कप ये जिम्नास्टिक से संबंधित है। इसके अलावा चीन का जो राष्ट्रीय खेल है वो है टेबल टेनिस। और नेक्स्ट है बनाना किक, ये कौन से खेल से संबंधित है? ये है फुटबॉल से। और नेक्स्ट है अंजलि भागवत, ये राइफल शूटिंग खेल से संबंधित है। तो ये भी ध्यान रखना है। सबसे पहले तो सडेन हेथ ये कुश्ती खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है चाइना कप, ये जिम्नास्टिक से संबंधित है। और नेक्स्ट है चीन का राष्ट्रीय खेल है वो है table tennis. Next important sports है बनाना किक, ये कौन से खेल से संबंधित है? फुटबॉल से। और नेक्स्ट है अंजलि भागवत, ये राइफल शूटिंग खेल से संबंधित है। और 16 यार्ड हिट पर ये हॉकी खेल से संबंधित है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रॉलिंग और रैंकिंग शब्द किससे जुड़े हैं? इसका आंसर है सर्च इंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? इसका आंसर है फॉर्मिक अम्ल। चींटी के डंक में मेथेनोइक अम्ल पाया जाता है, जिसे फॉर्मिक अम्ल के नाम से जाना जाता है या फॉर्मिक अम्ल भी कहा जाता है। इसके अलावा कुछ और भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे आंसू में सियालिक अम्ल पाया जाता है और इसके अलावा आंसू हमारी आंख के लेक्रिमल ग्लैंड में बनते हैं। तो ये दोनों ही पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा सिट्रिक अम्ल एक दुर्लभ कार्बनिक अम्ल है जो कि खट्टे फलों में, जैसे नींबू, संतरे और कई खट्टे फल होते हैं, उनमें सिट्रिक अम्ल पाया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लोनिंग के जरिए जन्मी भेड़ जिसका नाम डॉली रखा गया था, तो डॉली का जनक कौन था? इसका आंसर है इयन बिम्ट। डॉली के बारे में थोड़ी और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, उनके बारे में जान लेते हैं। जैसे क्लोनिंग के जरिए 5 जुलाई उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी को पहली बार किसी स्तनधारी जीव को क्लोन में तैयार किया गया था और ये डॉली एक भेड़ की प्रजाति है और इसे यूनिवर्सिटी ऑफ एडिनबर्ग के रोजलिन इंस्टीट्यूट स्कॉटलैंड में तैयार किया गया था। डॉली को तैयार करने वाले शोधकर्ता का नाम है, एक तो इयान बिलमिट है जिनके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, और इसके अलावा इनके साथ में जो काम कर रहे थे इयान बिलमिट और किथ कैंपवेल, इन दोनों ने डॉली को तैयार किया था। और डॉली के पैदा होने की घोषणा फरवरी उन्नीस सौ सतानवे ईस्वी में की गई थी। और डॉली का नाम, जो कि एक फीमेल सिंगर थी, काफ़ी पॉपुलर सिंगर थी, डॉली पार्टन के नाम पर रखा गया था। डॉली ने कुल छः बच्चों को जन्म दिया था और इसके अलावा डॉली की सात साल की उम्र में मौत हो गई थी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा की कितने सीटें हैं? इसका आंसर है तीन। राज्यसभा या राज्य परिषद भारत की संसद की ऊपरी सदन को कहा जाता है। राज्यसभा में 250 सदस्यों तक सीमित है और एट प्रेजेंट टाइम में राज्यसभा में 245 सदस्य हैं और हिमाचल में लोकसभा की चार सीटें हैं, जिसमें अनुसूचित जाति के लिए एक सीट है और अनुसूचित जनजाति के लिए कोई सीट आरक्षित नहीं है। और इसके अलावा हिमाचल में तीन राज्यसभा सांसद चुने जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान कहाँ स्थित है? आईआईटी। इसका आंसर है मंडी। हिमाचल प्रदेश में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान, जिसे हम आईआईटी के नाम से जानते हैं, ये मंडी में स्थित है और इसकी स्थापना की गई थी वर्ष 2009 को। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, गिरथ जनजाति हिमाचल प्रदेश के किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? इसका आंसर है कांगड़ा घाटी। और गिरथ जनजाति ये एक कृषक जनजाति के रूप में जाने जाते हैं, जो कि हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा क्षेत्र में पाए जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, विरसू गीत हिमाचल प्रदेश के किस देवता की स्तुति में गाया जाता है? इसका आंसर है महासु देवता। कुछ डिटेल्स है उनको डिस्कस कर लेते हैं। जैसे हिमाचल प्रदेश के शिमला के जो ऊपरी क्षेत्र है वहाँ पर बिरसू गीत महासु देवता की स्तुति के लिए गाया जाता है। और महासु देवता ये एक देवता नहीं है, बल्कि ये चार देवताओं के सामूहिक रूप को माना जाता है और इसे स्थानीय भाषा में महासु शब्द मतलब महाशिव के रूप में जाना जाता है। ये चारों महासु देवता के भाई हैं, जिनका नाम है बासिक महासु और पवासिक महासु, बूठिया महासु जिसे बोठा महासु के नाम से भी जाना जाता है। इसके अलावा चलदा महासु, ये सभी भगवान शिव के ही रूप हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमार सेन ठकुराई के संस्थापक कौन थे? इसका आंसर है कीरत सिंह। तो यहाँ से तो ये हो गया हमें कंफर्म कि कुमार सेन की जो स्थापना है वो कीरत सिंह ने की थी। कुछ किताबों में कीरत सिंह लिखा है, कुछ किताबों में किरात चंद लिखा है, तो इसे एक बार आप खुद भी रीचेक कर लीजिएगा। तो कुमार सेन ठकुराई के जो संस्थापक है वो किरत सिंह जी है। ये कहाँ से आए थे? बिहार से आए थे। और इसके अलावा राणा विद्याधर सिंह जी, ये कुमार सेन के अंतिम शासक के रूप में जाने जाते हैं। तो कई बार क्वेश्चन में पूछा भी जाता है कि कुमार सेन महासू जिले का भाग कब बना, तो डेट याद रखना है, कुमार सेन 15 अप्रैल 1948 को महासू जिले का भाग बना। I hope friends आपको मेरा ये कंटेंट पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.